करें है यह हम आज रिवीव कर रहे हैं अन्बॉक्सिंग कर रहे हैं डबलूडी का शॉट्च वर्जन आया हुआ है थर्मल कैमरा यह तो देखेंगे कि इसके अंदर क्या-क्या आता है इसका रिजल्ट कैसा है कैसा है प्रोड़क्ट यह सारा कुछ देखेंगे तो उसको ओप इसका बॉक्स आता है पैकिंग तो बहुत अच्छी लगी मिजस की वेड भी काफी है इसके साथ में और यह कि डिवाईज है यह तो एक डिवाईज आता है यह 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 डेटा के बाल आता है और इसके साथ इसका यह सब कुछ है इसके अंदर क्या है देखते हैं कि इसके अंदर ये सारी चीजे आती है ठाई है कर देखिए आप यह कुछ इस तरीके से हो गए कैमरी मैं है ट荞नों कैमरी इसके इंदर जर है निष्ट मौड़न लिखा हुआ एक फुछ दी हूई है यह मुझे लग रहा टच सेंसिटी हुए विकॉज यह प्रेस नहीं हो रही है तो जब यह कॉम्पूटर में कनेक्ट होगा तो यह चलेगा मुझे लगता है बटन विकॉज टच सेंसिटी है ऐसे होता है कुछ इसके नीचे ऐसे बोर्ड रखा जाएगा पीसी वी ऐसे रखें और डोंग जाएगी थर्मलय ऐगी और कॉज़्य थzejकto आपने डेंगे आपको डारेक्ली आप जा सकते हो अगर बेपिएगा आउ यह यंज तो लुके करेणेता तो डाउलोड होने में बहुत टाइम लगए पॉला क्टूरर टेरभ सेकंड लाट्स्ट ऑप्शन है यह सौफ्ट्वर क्लाइन करके यह आपको डाउनलोड करना है ठीक है तो आप डाउनलोड करोगे तो यहां डाउनलोड में इस प्रकार आ जाएगा अभी मैं इसको डाउनलोड कर चुका हूं विकोज यह विदाउट वी पिन बहुत टाइम ल अगर आपका 64-bit है तो 64-bit का driver install कीजिए अधर्वाइस 32-bit का कीजिए ठीक है हमने driver इंस्टॉल कर लिया और यह इसका software है इसको डबल क्लिक करके इंस्टॉल करना है यहां पर आपको जो लेंगवेज कमफोर्टेवल है वो सिलेक कर लीजिए ओके एक्सेप्ट एंड दा एग्री मेंट करके नेक्स्ट यह कहां इंस्टॉल हो रहा है उसका लोकेशन बता रहा है आपको चेंज करना है तो कर सकते हो बट सी ड्राइव इसा ओके तो अभी क्या है हमारे पास जो पह एक 11 की PCV है जो शॉट में आई हुई है और यह हमने इसके नीचे रख दी तो यह वीजन पर आपको पुरा बोर्ड दिखेगा अब जैसे यहां पर थर्मल इमेज परोगे तो थर्मल इमेज दिखेगी ठीक है और अगर आप इस पर क्व दोड़ा वो दोनों ही आएगा है ना तो अबन पहले थर्मल इमेज प्योंके करेंगे और हमने इसको डी सी से कनेक कर रखा है तो हम डी सी को अन करेंगे देखो जैसे ही ओन किया यह तुरंती न यहां पर हीट होने लगा है और यह वन सिक्टी फेराड़ाइस जितना हीट हो चुका है मतलब यह हीट हो रहा है अगर आप इस पर वीजन पर क्लिक करेंगे मैं आपको थोड़ा सा ओपरेटिंग भी बता दे रहा हूं सॉफ्ट्व आपके लिए तो आप जैसे यह करोगे तो यह बता रहा है कि यही कैपेशिटर हीट हो रहा है मतलब यही यह मुझे बहुत अच्छा लगा इसका जो यह सिस्टम है बहुत अच्छा लगा कि पुछने की बात नहीं है अभी आप थर्मल में आ जाओगे तो ऐसे उसके बाद एक उप्छन इसमें और है कि हम अगår जूम पे क्लिक करें तो जो एरिया सिलेक करिंगे ना खाली वही दिखागा देखी खाली धिखा रहा है तो ज़ूम पर फिर से लेसे और हो जाये अच्छा लगा आप तो घुड़ा इसको मूफ कर सकते और राइट लेफ्ट करत करना ह पूरी पूरीजी पीसीबी जो यह वह इसमें कवर होती अप डॉझ यह तारा कर सकते हो तो देखिए शेड़ो तो जया आपको एकड़म एकड़ी लोकेशन मिलेगी एकड़म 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 में सेट यह बहुत अच्छा लगा मेरे इसका फंक्चन यह बहुत अच्छा लगा कर आपको capture करना है तो आप फोटो भी capture कर सकते हो रिकॉर्ड करना है तो रिकॉर्ड भी कर सकते हो उसको slow motion में आप वह भी कर सकते हो अभी जो बोर्ड का जो हीट है वह maximum हीट एक component पर यहां पर देखे दिखा रहा है 131 फैराइट की हीट यहां पर है और नॉर्मल बोर्ड जो हीट हो चुका है इस component की वज़े से वह 71 फैराइट की डिग्री पर हीट हो चुका है तो बहुत अच्छा लगा मुझे यह software और मैं तो इसको fire auto fight दूंगा बस इसका एक लूफ हॉल एक ही है कि जैसे अगर आपको इसको यूज करना है तो आपके पास computer होना चाहिए एक और उसके बाजू में आपके पास DC machine होने चाहिए जैसे हमारे पास बहुत सारे मेरा capacitor short है तो यह वही thermal camera है जो हमने अभी आपको दिखाया और यह बहुत अच्छा लगा मुझे बस एक ही लूफ ओल था जो मैंने आपको बता दिया कोई बात नहीं है इतना तो compromise करना ही पड़ता है यहां type c है इससे यह computer से connect हो जाता है installation की process सारी मैंने आपको बता दिये यह बहुत ही अच्छा है और जो WD company है phone mobile industry के लिए सबसे पहले जो thermal camera launch किया था वो WD ने ही launch किया था ऐसे सीक ने भी launch किया था पर उसको modify करना पड़ता है इसने mobile industry के लिए dedicated एकदम dedicated thermal camera first इसी company ने बनाया था 2017 में मैंने वो thermal camera भी use किया था लेकिन यह वाला बहुत अच्छ सब कुछ बहुत अच्छा है जाहिर सी बात है कि मतलब एकदम छोटा सा जो thermal camera आता है लाइक ना फिल्यूक का हो गया है सीक का हो गया उसके according इतना बड़ा thermal camera है तो function तो ज्यादा होंगे ही होंगे यह जाहिर सी बात है तो मुझे अपने हिसाब से बहुत अच्छा लगा मै 5 की rating में अगर इसको देना चाहूं तो मैं 5 out of 5 तो अगर आप इसको purchase करना चाहते हो तो हम आपको यह जो market rate है इसका वह इस टाइम पर कुछ 24 से 25,000 रुपीस का market rate है तो आप इसमें कोई copy हो गया तो आता नहीं है लेकिन बहुत लोग है वो आपको faulty दे सकते है या ऐसा चेक गैरेंटी उगरा सारा कुछ देते हैं और अगर आपको technical support भी चाहिए होता है या आपका installation नहीं हो रहा है driver installation में problem है या कुछ related problem है तो आपको support कर सकते हैं अगर आपको purchase करना तो आप हमसे contact कर सकते thank you मिलते हैं next video में please बताइएगा कि यह हमारा review कैसा लगा आपको और आपको इससे कुछ सीखने मिलाया हो तो please like या comment कीजिए subscribe कीजिए आपने जिस दोस्ते share करना है उस दोस्ते share कीजिए okay मिलते हैं next video में मुझे तो यह camera अपने हिसाब से मुझे बहुत अच्छा लगा मैं बहुत दिनों से बहुत साए thermal camera use करता हूं but is a good very good मुझे बहुत नेक्स्ट वीडियों में बाए गुटनेट